मतदान के तय समय के बाद Ajmer दक्षिण से कांग्रेस के प्रत्याशी रहे हेमंत भाटी के निवास पर हजारों की संख्या में पहुँचे समर्थकों ने जोरदार नारेबाजी करते हुए इलाके को गुंजायमान कर दिया। गरीब की लाठी हेमंत भाटी जैसे नारों के बीच समर्थकों ने हेमंत भाटी की जीत के दावे करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी। Ajmer जिले की आठ विधानसभा सीटों के चौहत्तर उम्मीदवारों का भाग्य अब मतदान मशीनों में कैद हो गया है। शाम सही पांच बजे मतदान की समाप्ति के बाद मतदान दलों का लौटना शुरू हो गया। मतगणना आगामी 8 दिसंबर को होनी है। तब तक मतदान मशीनों को स्थानीय पॉलिटेक्निक कॉलेज के स्ट्रांग रूम में रखा जाएगा। स्ट्रांग रूम की त्रिस्तरीय सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। Ajmer जिले की Ajmer उत्तर, दक्षिण, पुष्कर, किशनगढ़, नसीराबाद, ब्यावर, मसूदा और केकड़ी में शांतिपूर्ण मतदान के बाद प्रशासन ने राहत की सांस ली है। छुटपुट वारदातों को छोड़कर Ajmer में मतदान शांतिपूर्ण रहने पर जिला निर्वाचन अधिकारी वैभव गालरिया ने सभी का आभार व्यक्त किया है। शाम सही पांच बजे मतदान की समाप्ति के बाद राजनीतिक दलों के अभिकर्ताओं की मौजूदगी में ईवीएम को सील किया गया। मतदान समाप्ति के बाद मतदान दलों के Ajmer की ओर लौटने का सिलसिला शुरू हो गया। आशा है देर रात तक सभी 1812 मतदान केंद्रों से मशीनें Ajmer के पॉलिटेक्निक कॉलेज पहुंच जाएंगी। मतदान मशीनों को सुरक्षित रखने के लिए पॉलिटेक्निक कॉलेज में स्ट्रांग रूम बनाया गया है, जहां इन मशीनों को आगामी 8 दिसंबर तक सुरक्षित रखा जाएगा। 8 दिसंबर को यहीं पर मतगणना होनी है।